तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे B A B S C B com के सिक्स सेमेस्टर यानी कि छठे सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, उनको एक को करिकुलर यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र की परीक्षा देनी ही देनी होगी। जैसे उन्होंने हर सेमेस्टर में दी है, फर्स्ट सेमेस्टर में भी दी है, सेकेंड सेमेस्टर में दी है, थर्ड में दी है, उसी तरह आपको इसमें भी एक को करिकुलर सब्जेक्ट की परीक्षा देनी होगी जो कि अनिवार्य प्रश्न पत्र के नाम से जाना जाता है और इसका नाम है Communication skill and personality development और हिंदी में बोलेंगे संप्रेषण कौशल व व्यक्तित्व का विकास। ये आपका को करिकुलर सब्जेक्ट होता है। जो भी हमारे B A B S C B com के सिक्स यानी कि छठवें सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, उनको एक कंपलसरी सब्जेक्ट होता है जिसकी परीक्षा देनी होती है। सारे क्वेश्चन mcq बेस पे आते हैं यानी कि ऑब्जेक्टिव। तो चलिए हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उसके उत्तर की ओर ले चलते हैं, ठीक है। तो इसी तरह आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ऑब्जेक्टिव, ठीक है, जैसे कि आप हर सेमेस्टर में दिए आप जानते ही हैं। पहला प्रश्न है कि जब प्रत्याशी थोड़ा सहज होता है तो उससे पूछा जाता है, मतलब कि ये प्रश्न ये कह रहा है, एग्जाम्पल के रूप समझते हैं, जब कोई भी स्टूडेंट या फिर कोई भी कैंडिडेट कहीं पर इंटरव्यू देने जाता है, ठीक, कोई कंपनी में, कोई भी ऑफिस में, तब उस स्टूडेंट या फिर कैंडिडेट से थोड़ा सहज होता, मतलब कि वो जब स्टूडेंट यानी कि जो भी कैंडिडेट है वो सहज मतलब साधारण होता है, तो उससे क्या पूछा जाता है, किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है, वो वही प्रश्न ये कह रहा है, ठीक है। जब प्रत्याशी थोड़ा सहज होता है यानी कि स्टूडेंट थोड़ा नॉर्मल होता है, ठीक है, एकदम ठीक है, सीधा साधा होता है, तो उससे किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, यही आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए जाएंगे इसी तरह, तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक, उससे पूछे जाते हैं सूचनात्मक प्रश्न, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है, ओके। और अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि एसएससी परीक्षाएं कितनी श्रेणी में आयोजित कराई जाती हैं। तो आप बीए के स्टूडेंट हैं, बीएससी के, बीकॉम के, तो एसएससी से परिचित होंगे, जो आप एसएससी से संबंधित जितने भी वैकेंसी आती हैं उनका एग्जाम का फॉर्म तो फिल करते ही होंगे, ठीक है, नौकरी के लिए। एसएससी का पूरा नाम होता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, ये आप सभी को मालूम है। तो एसएससी परीक्षाएं कितनी श्रेणी में आती हैं आपको बताना है। तो ये जो आती हैं वो दो श्रेणी में आती हैं, सही जवाब हो जाएगा ए नंबर। अगला है कि स्टेनोग्राफर के पेपर की आयु कितनी होती है, मतलब कि स्टेनोग्राफर के लिए आप आ, कितने एज तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो कितनी होती है आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो स्टेनोग्राफर एक वैकेंसी के रूप में, मतलब कि नौकरी वैकेंसियाँ निकलती हैं, ठीक है। तो स्टेनोग्राफर की जो मतलब कि एक अगर आप इस पद के लिए अप्लाई करना चाह रहे हो तो स्टेनोग्राफर के कई सारे ग्रुप होते हैं, ठीक है, जैसे ग्रुप डी होता है, ठीक है, तो उसके लिए कितनी आयु होनी चाहिए। तो फिलहाल यहाँ पर क्वेश्चन पूछा स्टेनोग्राफर के लिए कितनी आयु होनी चाहिए, तो वहाँ पर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, ध्यान रखेंगे वहाँ पर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा ऑप्शन नंबर सही इसका होगा बी, अट्ठारह से पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। अगर ग्रुप डी होगा तो आप लोग उसका उत्तर दूसरा देंगे, वो पच्चीस से सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ स्टेनोग्राफर के पेपर की बात पूछ रहा है तो अट्ठारह से पच्चीस डालेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बायोडाटा की मुख्य बातें कौन सी हैं। तो बायोडाटा मतलब कि कोई भी, जैसे कि आपका नाम, आपके पिता का नाम, आपने कितनी पढ़ाई की है, स्कूल किया, इंटर किया, बीएससी किया, बीए किया, कंप्यूटर की नॉलेज है, ठीक है, आपकी हॉबीज़ क्या है, आपके अंदर क्वालिटी क्या है, तो ये सब क्या आता है, ये अब सीवी यानी कि बायोडाटा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें किसके अंतर्गत आती हैं, आपके बायोडाटा के अंतर्गत आती है, जहाँ पर आपकी सब जानकारी होती है। तो बायोडाटा की मुख्य बातें कौन सी हैं, तो ध्यान रखेंगे बायोडाटा की जो मुख्य बातें हैं वो होती हैं आपका शिक्षा का अनुभव, मतलब कि आपने कहाँ तक क्वालिफिकेशन कर रखा है, मतलब कौन कौन से कोर्स किए हैं, ठीक, आपकी उपलब्धियाँ क्या, आपका इंटरेस्ट किसमें, आपका चरित्र, ये सब चीज़ें उसमें बताई जाती हैं कि इसमें बायोडाटा में लिखी होती हैं। तो ये सभी चीज़ होती हैं, इसलिए सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बायोडाटा के मुख्य भाग कौन से हैं। तो बायोडाटा के मुख्य भाग कौन से आपको ये बताना है, तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सरकारी पदों हेतु बायोडाटा तथा प्राइवेट पदों हेतु बायोडाटा। मतलब कि बायोडाटा आप चाहे गवर्नमेंट कोई भी ए, मतलब कि पोस्ट है या फिर कोई भी नौकरी, उसके लिए भी आप आ, बना सकते हैं और प्राइवेट के लिए भी बना सकते हैं। तो इसलिए सही जवाब हो जाएगा सी नंबर, क्योंकि दोनों होंगे, ठीक है, ए और बी। अगला कि डॉट डॉट आपने शैक्षणिक योग्यता का पूरा ब्यौरा देना चाहिए, यानी कि अगर आपको कितना पढ़े हैं, कितना लिखे हैं, कितना क्वालिफिकेशन है, क्या नॉलेज है, अगर ये आपको लिखित रूप में देना होगा तो किसके माध्यम से आप देंगे, ठीक है, तो ये आप देंगे बायोडाटा के माध्यम से, ठीक है। तो बायोडाटा में ये सब रहता ही, जिसको आप लोग रिज्यूम या फिर सीवी बोलते हैं। अगला प्रश्न है कि कवरिंग लेटर कितने पेज का होता है, तो ध्यान रखेंगे, आज जान लीजिए कवरिंग जो लेटर होता है, ठीक है, वो पाँच पेज का होता है। सही जवाब इसका बी नंबर हो जाएगा, ओके। बायोडाटा होना चाहिए, यानी कि जो आपका बायोडाटा होता है जिसमें आपका पूरा परिचय, क्वालिफिकेशन सब लिखा होता है, वो कौन से पेपर, किस प्रकार का पेपर होता है। तो पेपर आते हैं कई साइज़ के, जहाँ पर आप फोटो कॉपी कराने जाते हैं ना, तो जिस पे फोटो कॉपी कराई जाती है उसको ए फोर साइज़ के नाम से जानते हैं, ठीक है। जहाँ पर आप आधार कार्ड की, बैंक के पासबुक की कोई भी फोटो कॉपी साइबर कैफे जन सेवा केंद्र पर कराने जाते हैं, तो जिस पे फोटो कॉपी करके देता है वो A four size paper sheet होती है, ठीक है। और जो ए फाइव पेपर शीट होती है ये जब तो उससे थोड़ी बड़ी होती है, ठीक है। तो इस प्रकार यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपको फिलहाल इसका सही जवाब लिखना है, ठीक है। ए ए फोर साइज जिस पे आपको फोटो कॉपी होती है उसी पे ये बायोडाटा होना चाहिए। अगला प्रश्न है कि बायोडाटा का फॉर्मेट रखना चाहिए, यानी कि जो आपका क्वालिफिकेशन है, नाम है, पता है, पूरी चीज़ें आपकी जितनी है वो बायोडाटा किस फॉर्मेट में होनी चाहिए? तो ध्यान रखना है, स्पष्ट हो यानी कि एकदम क्लियरिटी हो, ठीक है, शुद्ध हो, साफ़ सुथरी हो, सरल हो यानी कि बहुत ही सिंपल भाषा में लिखा हो, इजी हो जिससे पढ़ने में समझ आए, ठीक है, और डी नंबर उपयुक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी फॉर्मेट होने रखना चाहिए, सरल भी, स्पष्ट भी, शुद्ध भी, इसलिए सही जवाब हो जाएगा डी नंबर, क्योंकि ये सभी क्वालिटी होनी चाहिए बायोडाटा में, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि अध्ययन की दृष्टि से व्यक्तिगत विभिन्नताओं का महत्व है। तो यानी किसी चीज़ की, चीज़ को अध्ययन करेंगे उस दृष्टि से व्यक्तिगत यानी किसी भी इंसान की पर्सनालिटी की भिन्नता का क्या महत्व है वो बताना है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये सभी चीज़ें होती हैं विद्यार्थी की या फिर विद्यार्थियों की व्यक्तिगत शिक्षण व्यवस्था, व्यक्तिगत रुचियों के अनुसार गृह कार्य देना, विद्यार्थियों को का समरूप समूहों में वर्गीकरण, ये सभी महत्व हैं, इसलिए सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। अगला प्रश्न है कि वैयक्तिक अंतरों का ज्ञान शिक्षकों की मदद किसमें करता है? तो ध्यान रखेंगे इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अ, सभी शिक्षार्थियों की व्यक्तिगत आवश्यकताओं का आकलन करने और उसके अनुरूप उन्हें पढ़ाने में, ठीक है, मदद करता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही हेल्पफुल क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि इंटरव्यू के प्रश्न किस किससे संबंधित होते हैं? मतलब कि जब आप कहीं पर इंटरव्यू देने जाते हैं, चाहे वो आपका सरकारी नौकरी प्राइवेट, तो वो प्रश्न जो पूछते हैं वो किससे संबंधित होते हैं? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, बताइए कमेंट सेक्शन में अगर मालूम है तो। कैरियर इतिहास से संबंधित होता है, वर्तमान से संबंधित होता है, भविष्य से संबंधित होता है, इसलिए सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, वर्तमान से संबंधित करंट जो चल रहा है, इतिहास से और भविष्य से। अगला प्रश्न है कि साक्षात्कार में प्रश्न का जवाब निम्न प्रकार देंगे, मतलब कि साक्षात्कार में आप प्रश्नों का जवाब किस प्रकार से देंगे ये आपको बताना है। तो ध्यान रखना है आपको, नियुक्तकर्ता को, ठीक है, विश्वस्त करें और भविष्य के लक्ष्य के बारे में, ठीक है, इस प्रकार आप उसका जवाब देंगे। कहने का मतलब है साक्षात्कार में नियुक्तकर्ता को विश्वस्त करने और साक्षात्कार भविष्य के लक्ष्य के बारे में, ठीक है, जवाब दें और उसके बारे में बताएँ। अगला प्रश्न है कि व्यक्तियों का साक्षात्कार अच्छा या बुरा आ, होने के पीछे क्या कारण होते हैं या फिर पीछे के कारण क्या होते हैं, ये आपको बताना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान रखेंगे उपयुक्त में से सभी, क्योंकि व्यक्ति के बोलने का तरीका भी देखा जाता है, व्यक्ति की चाल ढाल भी देखी जाती है, शिष्टाचारी व खुश मिजाज होना चाहिए ये भी देखा जाता है। तो ये सभी चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है, और व्यक्तियों के साक्षात्कार अच्छा या बुरा होने के पीछे ये सभी कारण होते हैं, ठीक है, इसलिए सही जवाब हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। अगला है कि साक्षात्कार के प्रश्न किस प्रकार के होते हैं। तो साक्षात्कार के जो प्रश्न होते हैं ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। साक्षात्कार के जो प्रश्न हैं वो होते हैं, भाई आप लोग को ध्यान देना है, वो अनौपचारिक प्रश्न भी होते हैं, सूचना परक भी प्रश्न होते हैं और तार्किक व विशिष्ट प्रश्न भी होते हैं। ये सभी प्रकार के होते हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर। और अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ कि वीडियो के लास्ट में या फिर कभी भी मैं आपको एक ट्रिक बताऊँगा, एक टिप्स बताऊँगा जिसके माध्यम से आप कम पढ़ाई करके भी अपने एग्जाम में अच्छे काफ़ी नंबर ला सकते हैं। वो बहुत ही बेहतरीन ट्रिक है, टिप्स है, जो कि हंड्रेड परसेंट वर्किंग है, ठीक है, काम आएगी आपकी। अगर वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगी, ठीक है, हम आपको बताएंगे अच्छे से, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि साक्षात्कार की शुरुआत किन प्रश्नों से होती है? तो साक्षात्कार की जो शुरुआत है वो किन प्रश्नों से होती है आपको बताना है। तो फिलहाल इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वो होती है अनौपचारिक प्रश्न से, सूचनापरक प्रश्न से, तार्किक व विशिष्ट प्रश्न से। इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा कंफ्यूज होंगे, साक्षात्कार वर्ड बार बार आ रहा है तो इसका मतलब मतलब कि इसको क्या कहते हैं? तो इसका मतलब होता है इंग्लिश में इंटरव्यू, ठीक है। इंटरव्यू का हिंदी में साक्षात्कार अर्थ होता है। तो इंटरव्यू में किस के इंटरव्यू के प्रश्न किस प्रकार के होते हैं तो आपको बता दिया गया उपरोक्त में से सभी प्रकार के होते हैं। अगला है कि साक्षात्कार यानी इंटरव्यू की शुरुआत किन प्रश्नों से होती है, तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना है इन प्रश्नों की जो शुरुआत है, ठीक है, वो होती है अनौपचारिक प्रश्नों से। बी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि अनौपचारिक प्रश्नों में किन बातों को पूछा जाता है, तो अनौपचारिक प्रश्नों में जो पूछा जाते हैं प्रश्न वो आपके प्रत्याशी का नाम, यानी कि जो भी स्टूडेंट है, जो भी आपका कैंडिडेट, उसका नाम, प्रत्याशी की शिक्षा कितनी है, शहर व कॉलेज आदि सब चीज़ों का नाम पूछा जाता है। इसलिए सही उत्तर द नंबर हो जाएगा डी डी नंबर, ठीक है, क्योंकि ये सभी चीज़ें पूछी जाती हैं। अगला प्रश्न है कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं से संबंधित निम्न में कौन सा कथन सही है, ठीक है। तो इसमें दिए गए जो ऑप्शन है इसमें जो सही उत्तर होगा वो आपको बताना होगा। फिलहाल सही उत्तर मैं आपको बता दे रहा हूँ, ए नंबर हो जाएगा, ठीक है, कौन सा हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। यदि विद्यार्थियों का बुद्धि स्तर समान है तब भी उपलब्ध में विभिन्नता आ, हो सकती है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला है कि एक अध्यापक किसी भी समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझ सकता है किस माध्यम से, तो ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही जवाब हो जाएगा सी नंबर, भाषा एवं अभिव्यक्ति के आधार पर, ठीक है, इनके माध्यम से वो समझ सकता है। अगला है कि ए, प्रजातिगत, ठीक है, प्रजातिगत व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझने में निम्न में से क्या मददगार साबित नहीं होता है, तो जो मददगार नहीं साबित होता उसका नाम बताना है, बहुत ही हेल्पफुल क्वेश्चन है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वो है बुद्धि, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि वैयक्तिक विभिन्नता का क्या अर्थ है? तो वैयक्तिक विभिन्नता का अर्थ बताना है, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कोई दो व्यक्ति शारीरिक, मानसिक योग्यता और संवेगात्मक दशा में समान और एक जैसे नहीं होते हैं, ये होता है वैयक्तिक विभिन्नता का अर्थ। अगला प्रश्न है कि वह कथन जो वैयक्तिक भिन्नता के संदर्भ में सत्य नहीं है वह कौन सा ऑप्शन है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वो है व्यक्ति विशेष ना तो कोटि और ना ही प्रकार में भिन्न होते हैं। सही जवाब डी होगा। अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि हम में से कुछ लोग, हम में से कुछ लोग कुछ तो लंबे हैं तथा कुछ छोटे हैं, कुछ जो गोरे हैं तथा कुछ तो काले हैं, कुछ लोग मजबूत हैं और कुछ लोग कमज़ोर हैं। ये कथन किस स्थापित सिद्धांत पर आधारित है? तो ये जो कथन है, ये जो लाइन है, ये जो स्थापित सिद्धांत मतलब कि डिपेंड है, वो कौन सा ऑप्शन है इसमें से? तो इस प्रश्न का सही जवाब आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, अगर आपको मालूम है तो बेशक बताएंगे। तो सही हो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा कौन सा ऑप्शन नंबर। यहाँ पर फिलहाल ऑप्शन थोड़ा मिस हुआ है, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ सही जवाब कौन हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। वैयक्तिक, ठीक है, वैयक्तिक भिन्नता पर, किस पर होता है? वैयक्तिक भिन्नता पर मैं आपको लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, वै, ध्यान से देख लीजिएगा, ओके, ताकि आपको कंफ्यूजन न रह जाए। वै, ठीक है, व्यक्तित्व, वैयक्तिक भिन्नता पर, ठीक है, ओके, ध्यान रखेंगे। सही जवाब हो जाएगा इसका, एक तरीके से मान सकते हैं तीन नंबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर इसी तरह ऑप्शन आएगा आपको व्यक्ति भिन्नता दिखेगा तो उसी पर सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किसी वस्तु का अपेक्षाकृत अस्थायी मूल्यांकन है कौन सा? तो किसी वस्तु का अपेक्षाकृत अस्थायी मूल्यांकन जो है वो है अभिवृत्ति, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि प्राथमिक कक्षा में सकारात्मक वातावरण निर्मित करने वाले एक शिक्षक को क्या सुनानी चाहिए, क्या करना चाहिए? तो आपको ध्यान रखना है उसको तो विभेद नहीं करना चाहिए और प्रत्येक बच्चे के लिए समान लक्ष्य सुनिश्चित करने चाहिए, ठीक है। ये चीज़ ज़रूर करनी चाहिए हर टीचर को, प्राथमिक टीचर को बच्चों के साथ। अगला कि वैयक्तिक विभिन्नता के मिलने से, व्यक्तिगत भिन्नता के मिलने के संबंध में एक अध्यापक की भूमिका होनी चाहिए किस प्रकार की? तो सही जवाब इसका आपको बताना है, कमेंट सेक्शन में मालूम है ज़रूर बताएंगे। फिलहाल इसका जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, उपर्युक्त में से सभी, क्योंकि पहला भी सही दूसरा भी। पहला ये है कि व्यक्ति के दृष्टिकोण, अभिरुचि, ठीक है, और योग्यता को जानने का प्रयास। दूसरा है व्यक्ति आधारित पाठ्यक्रमों को उनकी आवश्यकता के अनुसार जानने की कोशिश। ये दो सही होंगे, इसलिए सही हो जाएगा उपरोक्त में से दोनों, क्योंकि ये सही है ऊपर वाले, ठीक है। अगला प्रश्न है कि विद्यार्थियों की अभिवृत्तियों में परिवर्तन के लिए निम्न में से किस विधि का प्रयोग अध्यापक को नहीं करना चाहिए? ध्यान रखेंगे, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, दबाव से किसी बात या विचार के लिए राजी करना, ये जो है वो नहीं होना चाहिए, ठीक है, नहीं करना चाहिए ना, नहीं होना भी चाहिए। अगला कि अभिवृत्ति क्या है, तो अभिवृत्ति के बारे में जान लीजिए। अभिवृत्ति एक भावनात्मक प्रवृत्ति जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी या नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया करती है, जिसको अभिवृत्ति बोलते हैं। सही जवाब ए ही हो जाएगा, ये नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अनुकरण की प्रक्रिया में सर्वप्रथम शिशु अनुकरण करता है, स्वर में, स्वर वर्णों में या फिर व्यंजन वर्णों में, स्वर व व्यंजन दोनों वर्णों में कौन सा हमें करता है? तो जो बच्चा होता है सर्वप्रथम जो अनुकरण करता है, तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कॉमन और बहुत ही आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। सही जवाब को जानना जरूरी है। सही जवाब हो जाएगा डी नंबर, शब्दों में, ठीक है, किसमें? शब्दों में। अगला कि बच्चों के भाषाई विकास के लिए ज़रूरी है, तो बच्चों के भाषाई विकास के लिए बच्चों का भाषा का विकास हो सके, अच्छे समझ सके, अच्छे से बोल सकें, ठीक है, उस चीज़ के लिए उपाय है जो कि मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है, बच्चों के भाषाई विकास के लिए जो ज़रूरी है। तो इस प्रश्न का जो एक मिनट, हाँ, वो है भाषाई कौशलों के विकास हेतु गतिविधियाँ आयोजित की जानी चाहिए, ठीक है। दूसरा है उनको अधिक से अधिक अपने विचार व्यक्त करने का अवसर देना चाहिए। तीसरा है लिखना, पढ़ना, बोलना तथा सुनने का अभ्यास करना चाहिए। ये सब चीज़ करनी इसलिए, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर उपयुक्त में से सभी, ठीक है। अगला है कि चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पहलू है। चिंतन की या परिभाषा किसने दी है? तो ये परिभाषा जो दी गई है, ध्यान रखेंगे, वो दी गई है स्किनर के द्वारा। डी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि वाणी दोष नहीं है, ठीक है, वाणी दोष नहीं है, तीव्र अस्पष्ट वाणी या फिर ध्वनि परिवर्तन और अस्पष्ट उच्चारण, धीमी या तेज गति की बोलना, गति से बोलना, हकलाना और तुतलाना। तो दोष वा, जो वाणी दोष नहीं है वो कौन सा है? वो है, ठीक है, वाणी जो दोष नहीं है, ध्यान रखना है, वो है आप सभी बताइए कमेंट सेक्शन में मालूम है तो हो जाएगा धीमी या तेज गति से बोलना, ठीक है। इस क्वेश्चन में असमंजस है, आप इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला है कि चिंतन संज्ञानात्मक पक्ष में एक नागरिक क्रिया है, ये कथन कौन से विद्वान का है? तो चिंतन संज्ञानात्मक पक्ष में एक मानसिक क्रिया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये जो कथन है वह है रॉफ द्वारा, ठीक है, रॉफ द्वारा का। अगला है कि चिंतन शक्ति के विकास की क्रिया में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, ठीक है। तो एक कथन जो गलत है, एक ऑप्शन जो गलत है वो है कम बुद्धि व ज्ञान, ठीक है, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं या सिद्धांत संबंधित हैं, मतलब कि संदर्भ में भिन्न होते हैं और ये जो सिद्धांत है वो किससे संबंधित है आपको बताना है, ठीक है। तो ये जो मतलब कि सिद्धांत तो जो है जिससे संबंधित है वो आपको बताना है, वो जो है वो संबंधित है व्यक्तित्व भिन्नता से, सही जवाब हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पढ़, ठीक है, पढ़ाते समय सामान्य कक्षा में अध्यापक का सर्वाधिक ज्ञान किस मनोवैज्ञानिक तथ्य पर होना चाहिए, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, ओके, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो पढ़ाते समय सामान्य कक्षा में अध्यापक व सर्वाधिक ज्ञान ध्यान किस मनोवैज्ञानिक तथ्य पर होना चाहिए ये आपको बताना है, ठीक है। तो फिलहाल इस प्रश्न का जो आ, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, व्यक्तिगत विभिन्नता, सी नंबर। अगला है कि कक्षा में विद्यार्थियों के व्यक्तिगत विभेद हैं। अगला क्वेश्चन बहुत कम आता है इसलिए इसको इग्नोर ही करेंगे हम। अगला प्रश्न है कि संक्षिप्त पर पी एस आर एन जो कि विकास से संबंधित है व्याख्या करता है, ठीक है, उसके बारे में आपको बताना है। संक्षिप्त पर मतलब कि आपको स्टेप बाय स्टेप लिखना है, ठीक है। संक्षिप्त रूप पी एस आर एन जो कि विकास से संबंधित है, तो पॉइंट वाइज बताना है कि पहले पे कौन आएगा, ठीक है, P R S N P S R N पर। तो पहले पे जो आएगा ध्यान रखिए काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, वो आएगा ए नंबर, समस्या हल, ठीक है। कौन आएगा पहला? समस्या हल, दूसरा ता, ठीक है, तार्किकता यानी कि तार्किक चीज़ें, ठीक है, तार्किकता व आंशिक क्षमता, ये आएगा आपका पी एस आर एन, ठीक है, के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन है कि अधिकांश बालक अपनी मातृ भाषा सीख लेते हैं, ठीक है, कितने वर्ष में? तो अधिकांश जो बालक है जो अपनी मातृभाषा वो सीख लेते हैं, उसके लिए टाइम लगता है कम से कम, ठीक है, छः वर्ष की आयु में, ठीक है, छः वर्ष की आयु में सीख लेते हैं। अगला है कि जब कोई बच्चा किसी शब्द का गलत उच्चारण करता है तो आप क्या करेंगे? कोई स्टूडेंट है, कोई बच्चा है, वो गलत उच्चारण कर रहा है किसी भी वर्ड का, तो आप क्या करेंगे ये आपको बताना है, ठीक है।
तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब हो जाएगा बी नंबर, उसको शुद्ध उच्चारण बताएँगे आपको, मतलब कि सही क्या है, गलत क्या है, गलत को गलत बताएँगे, सही क्या होना चाहिए वो आपको बताएँगे, यानी कि शुद्ध उच्चारण बताएँगे कैसे किया जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा चिंतन की प्रक्रिया में सबसे कम महत्वपूर्ण है? तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, वो है मांसपेशियां क्रियाएँ। अगला है कि मैडम चाय खाती हैं, ये वाक्य के बारे में लिखना, हालांकि इग्नोर कर दीजिएगा, बहुत कम आता है। अगला है कि कोलसेनिक के अनुसार संकल्पना का पुनर्गठन क्या है? तो कोलसेनिक के अनुसार संकल्पना का पुनर्गठन के बारे में आपको बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चिंतन। अगला कि एक पाँच वर्ष के बालक का चिंतन निम्न में से किस प्रकार का होता है? तो एक पाँच वर्ष के बालक का जो चिंतन होता है वो होता है परावर्तित चिंतन, यानी कि बदला करता जो। अगला कि किसका तात्पर्य उन विशिष्ट तरीकों से है जिनके द्वारा व्यक्ति अपनी अनुभूतियों को व्यक्त करता है, ठीक है, तो वो व्यक्त करता है आत्मा प्रबल के समस्त वो अपनी जो अनुभूतियां हैं उनको व्यक्त करता है। सही जवाब हो जाएगा आप तो ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, कौन सा होगा? आत्म प्रबलन, डी नंबर, ठीक है, ध्यान रखेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसी प्रकार के प्रश्न आपकी परीक्षा में आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर समाप्त होते करीब करीब साठ क्वेश्चन और उसके उत्तर मैंने बताए। काफ़ी हेल्पफुल वीडियो साबित होगी आप सभी के लिए। और एक ट्रिक और टिप्स मैं आपको बता दे रहा हूँ, जैसे कि ये क्वेश्चन है कि वैयक्तिक विभिन्नता का क्या अर्थ है, तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देंगे, लेकिन आपको प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम कि कौन सही होगा कौन गलत होगा, और आपको उत्तर करना भी, तो कुछ नहीं करना है, तो जब प्रश्न दिखा रहेगा, ठीक है, देखिएगा तो आपको जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा तो वहीं पर आपको सबसे लास्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, उपयुक्त में से कोई नहीं, या फिर इनमें से सभी, या इनमें से कोई नहीं, ऐसा ही जो दिखे, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब आप सभी को मालूम है ना क्या होगा, मांसपेशियां क्रियाएं और मैडम चाय खाते हैं, ये बहुत कम आता है, आप इग्नोर भी कर देंगे, ठीक है। अगला है कि कोलसेनिक के अनुसार संकल्पना का पुनर्गठन क्या है, समस्या है, व्यवहार है, चिंतन है। तो कोलसेनिक के अनुसार संकल्पना का जो पुनर्गठन है, ठीक है, वो है चिंतन, सही जवाब सी हो जाएगा। अगला एक पाँच वर्ष के बालक का चिंतन निम्न में से किस प्रकार का होता है, ठीक है, तो एक पाँच वर्ष के बालक का जो चिंतन है वो होता है परिवर्तित चिंतन, ठीक है, आप सभी को मालूम है ये। अगला है कि किसका तात्पर्य उन विशिष्ट तरीकों से है जिनके द्वारा व्यक्ति अपनी अनुभूतियों को व्यक्त करता है, ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आत्म प्रबलन के द्वारा। तो इसी प्रकार के प्रश्न आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे, ठीक है। और ध्यान रखेंगे, एक और ट्रिक मैं आपको जो फिर से बता दे रहा हूँ, ध्यान से सुन लीजिएगा, ठीक है। ट्रिक ये है कि जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर कई सारे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, जैसे कि क्वेश्चन है, ठीक है, और आपका इसका उत्तर नहीं मालूम है, तो सिंपल सा आपको लास्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है डी। अब डी में यही भी ऑप्शन हो सकता है, उपरोक्त में से सभी, या फिर इनमें से कोई नहीं, या फिर इनमें से सभी। तो इस प्रकार के जितने भी क्वेश्चनों में ऑप्शन दिए होंगे वही सिलेक्ट करेंगे, जिस भी प्रश्न का उत्तर ना मालूम हो उसका, जिसका मालूम उसका बेझिझक उत्तर दीजिए, जिनका नहीं मालूम है उसमें लास्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके आएंगे डी नंबर। ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक है। बाकी आपको मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। ये पूरी पूरी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमको Telegram व्हाट्सएप पे मैसेज कर देंगे, तो हमको पूरी पूरी पीडीएफ आंसर सहित सेंड कर देंगे, ठीक है। जय हिंद।